नमस्कार दोस्तों, एक कंपनियों का dividend buyback bonus split news लगा रहा हूं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि स्टॉक मार्केट की कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके। पहली कंपनी का नाम कीपिट टेक है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग तेरह जनवरी को है और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी केवल किरण क्लोथिंग है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग 20 जनवरी को है, रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम ट्यूब इन्वेस्टमेंट है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग एक फरवरी को है। अगली कंपनी का नाम टानला प्लेटफॉर्म है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग तेईस जनवरी को रखी गई है और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम डीआरसी सिस्टम इंडिया है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस अड़तालीस रुपया है। इसने अपनी बोनस की मीटिंग 18 जनवरी को रखी है, रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी जीएसके फार्मा है। इसके लिए बी एंड के ने टारगेट दो हज़ार चार सौ पचास रुपया का दिया है, करेंट मार्केट प्राइस दो हज़ार एक सौ बिरानवे रुपया है। अगली कंपनी इन्फोसिस है। इसके लिए नुवामा ने टारगेट एक हज़ार आठ सौ रुपया का दिया है, करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार पाँच सौ बारह रुपया है। नेक्स्ट कंपनी माघ एडवर्टाइजिंग है। यह स्टॉक स्प्लिट करने वाली है एक अनुपात दस की रेशियो में, एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी टाइटन है। टाइटन की करेंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार सात सौ रुपया है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग एक फरवरी को है। नेक्स्ट कंपनी टिन प्लेट कंपनी है। यह मर्जर करेगी तैंतीस अनुपात दस की रेशियो में और इसकी रिकॉर्ड डेट उन्नीस जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एप्टस वैल्यू है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ बाईस रुपया प्रति शेयर है। इसके लिए इन्वेस्टेक ने टारगेट तीन सौ अस्सी रुपया का दिया है। नेक्स्ट कंपनी साइंट है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो हज़ार दो सौ बाईस रुपया प्रति शेयर है। इसके लिए एच एस बी सी ने टारगेट दो हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपया का दिया है। नेक्स्ट कंपनी एच सी एल है। इसके लिए नुवामा ने टारगेट एक हज़ार सात सौ रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी काम्स है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग छः फरवरी को रखी गई है, रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी कोल इंडिया है। इसके लिए टारगेट मोतीलाल ओसवाल ने दिया है, जो कि टारगेट चार सौ तीस रुपया का है। करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ सतहत्तर रुपया प्रति शेयर है। Next company United van der Horst है। इसने अपनी स्टॉक स्प्लिट की मीटिंग 25 जनवरी को रखी है और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी प्रेस्टीज स्टेट है।
इसके लिए नुवामा ने टारगेट एक हज़ार पाँच सौ छियानवे रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार तीन सौ पचास रुपया है। अगली कंपनी कैस्ट्रॉल है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग एक फरवरी को रखी गई है। रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है।
अगली कंपनी का नाम इंटेलिवेट कैपिटल है। इसने बोनस देने की घोषणा की है दो अनुपात एक की रेशियो में, एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी अल्ट्राटेक सीमेंट है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दस हज़ार रुपया प्रति शेयर है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग उन्नीस जनवरी को है। नेक्स्ट कंपनी हिंदुस्तान यूनिलीवर है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपया प्रति शेयर है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग उन्नीस जनवरी को है। नेक्स्ट कंपनी अक्षर स्पिनटेक्स है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस चार रुपया साठ पैसा प्रति शेयर है। बोनस देगी एक अनुपात पाँच की रेशियो में, एक्स डेट पाँच फरवरी है। नेक्स्ट कंपनी बजाज ऑटो है। यह बायबैक करेगी दस हज़ार रुपया प्रति शेयर के दर से, बायबैक टेंडर द्वारा आया है। इसके रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी कनानी इंडस्ट्रीज़ है। यह बोनस देगी एक अनुपात एक की रेशियो में, इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एच पी सी एल है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस चार सौ तीस रुपया है। इसके लिए मॉर्गन स्टैनली ने टारगेट पाँच सौ पचपन रुपया का दिया है। Next company Salasar techno engineering है। यह बोनस देने की घोषणा की है चार अनुपात एक की रेशियो में, इसकी एक्स डेट अपकमिंग है।
अगली कंपनी का नाम वारी रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज है। इसने अपनी स्टॉक स्प्लिट की मीटिंग 20 जनवरी को रखी है और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी एसबीआई लाइफ है। इसके लिए टारगेट जेपी मॉर्गन ने दिया है एक हज़ार छः सौ रुपया का। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार चार सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी कोल इंडिया है। इसके लिए नुवामा ने पाँच सौ रुपया का टारगेट दिया है। करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ पचासी रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम श्री सीमेंट है। इसके interim dividend plus quarter three result की मीटिंग इकतीस जनवरी को है और रिकॉर्ड डेट आठ फरवरी को है। नेक्स्ट कंपनी बजाज ऑटो है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग 24 जनवरी को है। करेंट मार्केट प्राइस छः हज़ार सात सौ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी आईओसीएल है। इसके लिए करेंट मार्केट प्राइस एक सौ उनतीस रुपया प्रति शेयर है। आनंद राठी ने टारगेट एक सौ उनचास रुपया का दिया है। अगली कंपनी गेल इंडिया है। इसके लिए मोतीलाल ओसवाल ने टारगेट एक सौ पंचानवे रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस एक सौ बासठ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी परसिस्टेंट सिस्टम है। इसके dividend plus quarter three result की मीटिंग 20 जनवरी को रखी गई है।
नेक्स्ट कंपनी का नाम ONGC है। इसके लिए एमके ने टारगेट दो सौ पचास रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस दो सौ आठ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम स्कीपर है। यह राइट इशू करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में। राइट इशू प्राइस एक सौ चौरानवे रुपया प्रति शेयर है। रिकॉर्ड डेट बारह जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी टाटा स्टील है। टाटा स्टील के लिए जेएम फाइनेंशियल ने टारगेट एक सौ पचास रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस एक सौ पैंतीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी वैभव ग्लोबल है। इसकी interim dividend plus quarter three result की मीटिंग तीस जनवरी को है। रिकॉर्ड डेट आठ फरवरी है। नेक्स्ट कंपनी PCBL है। इसकी interim dividend plus quarter three result की मीटिंग पंद्रह जनवरी को है और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी टाइटन है। टाइटन के लिए CLSA ने टारगेट चार हज़ार चार सौ चौरानवे रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार सात सौ तीस रुपया प्रति शेयर है। Next company bank of Baroda है। इसके लिए टारगेट मॉर्गन स्टैनली ने दो सौ चालीस रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस दो सौ बाईस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी डालमिया भारत है। इसके लिए ICICI डायरेक्ट ने टारगेट दो हज़ार सात सौ रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपया प्रति शेयर है। यस बैंक के लिए प्रकाश गावा ने टारगेट सौ रुपया का दिया है, जो कि चार से पाँच सालों में अचीव की जाएगी। करेंट मार्केट प्राइस बाईस रुपया है। नेक्स्ट कंपनी ऑयल इंडिया है। इसके लिए एमके ने टारगेट चार सौ पैंतालीस रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ अस्सी रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी NPST है। यह बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में। एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम त्रिशक्ति इंडस्ट्रीज है। यह स्टॉक स्प्लिट करेगी एक अनुपात पाँच की रेशियो में और इसकी एक्स डेट सोलह जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम कंकोर है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग चौबीस जनवरी को रखी गई है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस आठ सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। अगली कंपनी का नाम IOC है। इसके लिए मॉर्गन स्टैनली ने टारगेट एक सौ इक्यानवे रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस एक सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी एंजल वन है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग पंद्रह जनवरी को है। नेक्स्ट कंपनी का नाम कफोर्ज है। कफोर्ज की करेंट मार्केट प्राइस पाँच हज़ार सात सौ रुपया प्रति शेयर है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग बाईस जनवरी को है। अगली कंपनी का नाम एल एन टी है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति शेयर है। इसके लिए यूएसबी ने टारगेट चार हज़ार चार सौ रुपया प्रति शेयर का दिया है। नेक्स्ट कंपनी HCL टेक्नोलॉजीज है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपया है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग बारह जनवरी को रखी है। एक्स डेट बीस जनवरी है। Next company KPI green energy है।
इसने बोनस की घोषणा की है एक अनुपात दो की रेशियो में, एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी टाटा स्टील है। इसके लिए बॉब कैपिटल ने टारगेट एक सौ पचास रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस एक सौ तीस रुपया प्रति शेयर है। अगली कंपनी विप्रो है। विप्रो की dividend plus quarter three result की मीटिंग 12 जनवरी को है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एशियन पेंट्स है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार तीन सौ ग्यारह रुपया प्रति शेयर है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग 17 जनवरी को है। नेक्स्ट कंपनी का नाम निप्पॉन लाइफ एएमसी है। इसके लिए जेफरीज ने टारगेट पाँच सौ चालीस रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस चार सौ अस्सी रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी टीसीएस है। इसकी third interim dividend plus quarter three result की मीटिंग 11 जनवरी को है। इसकी रिकॉर्ड डेट 19 जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी एसजी मार्ट है। यह बोनस देगी एक अनुपात एक की रेशियो में। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम टाइटन है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार सात सौ तीस रुपया प्रति शेयर है। जेपी मॉर्गन ने इसके लिए टारगेट तीन हज़ार नौ सौ पचास रुपया प्रति शेयर का दिया है। नेक्स्ट कंपनी कोल इंडिया है। इसके लिए आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने टारगेट तीन सौ पंचानवे रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ सतहत्तर रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी के सॉल्व्ड इंडिया है। इसकी डिविडेंड की मीटिंग 18 जनवरी को है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार एक सौ तैंतीस रुपया है। नेक्स्ट कंपनी फोसेको इंडिया है। इसकी final dividend plus quarter three result की मीटिंग तेईस फरवरी को है। इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी गोथी प्लास्कॉन है। इसकी dividend plus quarter three result की मीटिंग 20 जनवरी को है और इसकी रिकॉर्ड डेट 30 जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी वेदांता है। यह डीमर्जर करेगी पाँच अनुपात एक की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एवीजी लॉजिस्टिक्स है। इसने अपनी फंड राइजिंग की मीटिंग 12 जनवरी को रखी है। करेंट मार्केट प्राइस 420 रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम रेफेक्स है। इसने अपनी स्टॉक स्प्लिट की मीटिंग 24 जनवरी को रखी है। इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी टाटा मोटर्स है। यह मर्जर करेगी सात अनुपात दस की रेशियो में, जो कि टाटा मोटर्स डीवीआर को डिलिस्ट करके करेगी। नेक्स्ट कंपनी का नाम केपी एनर्जी है। यह बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम आईसीआईसीआई बैंक है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग 20 जनवरी को है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम जियो फाइनेंशियल सर्विसेज है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग 15 जनवरी को रखी है। नेक्स्ट कंपनी आईटीसी है, यह डीमर्जर करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम केसोराम इंडस्ट्रीज है, यह मर्जर करेगी बावन अनुपात एक की रेशियो में अल्ट्राटेक के साथ में, इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एलआईसी है। एलआईसी के लिए एमके ग्लोबल ने टारगेट नौ सौ पचहत्तर रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस आठ सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी एबीबी इंडिया है, इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 20 फरवरी को रखी है। करेंट मार्केट प्राइस चार हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपया है। नेक्स्ट कंपनी सिनक्लेयर होटल्स है, यह बोनस देगी एक अनुपात एक की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी टाटा पावर है, इसके लिए शेयर खान ने टारगेट तीन सौ नब्बे रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी सूला विनयार्ड्स है, इसके लिए सी एल एस ए ने टारगेट आठ सौ तिरसठ रुपया का दिया है, जबकि करेंट मार्केट प्राइस छः सौ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी संदूर मैग्नीज है, इसने बोनस की घोषणा की है पाँच अनुपात एक की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। Next company H D F C bank है, इसके क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग 16 जनवरी को है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार छः सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी चॉइस इंटरनेशनल है, इसने अपनी बोनस की मीटिंग 15 जनवरी को रखी है और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी मैक्स फाइनेंशियल है, इसके लिए जेफरीज ने टारगेट एक हज़ार दो सौ रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस नौ सौ बाईस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम कावेरी सीड है, यह बायबैक करेगी सात सौ पच्चीस रुपया प्रति शेयर के दर से और इसकी रिकॉर्ड डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी एच सी एल टेक्नोलॉजीज है, इसके लिए जेपी मॉर्गन ने टारगेट एक हज़ार पाँच सौ बीस रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार चार सौ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी एन टी पी सी है, इसके लिए एक्सिस सिक्योरिटीज ने टारगेट तीन सौ पैंतालीस रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ सोलह रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी हिंडाल्को है, इसके लिए जेफरीज ने टारगेट सात सौ पच्चीस रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस छः सौ दस रुपया प्रति शेयर है। Next company Sukhjeet starch chem है, यह आठ रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देने की घोषणा की है। इसकी एक्स डेट पंद्रह जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम क्विडीलाइट है, इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग तेईस जनवरी को है। करेंट मार्केट प्राइस दो हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी कोल इंडिया है, इसके लिए जेफरीज ने टारगेट चार सौ पचास रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ बिरासी रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी टाटा स्टील है, इसके लिए जेफरीज ने टारगेट एक सौ साठ रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस एक सौ चालीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी युग डेकोर है। इसने अपनी राइट इशू की मीटिंग 12 जनवरी को रखी है। करेंट मार्केट प्राइस अड़सठ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम टाटा मोटर्स है। इसके लिए टारगेट जेपी मॉर्गन ने नौ सौ पच्चीस रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस आठ सौ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी एम के एग्जीम है। यह बोनस देगी एक अनुपात दो की रेशियो में। इसकी एक्स डेट सत्रह जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम धामपुर शुगर है। यह बायबैक करेगी तीन सौ रुपया प्रति शेयर की दर से। रिकॉर्ड डेट सत्रह जनवरी है। करेंट मार्केट प्राइस दो सौ सत्तर रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी इन्फोसिस है। इसके लिए जेपी मॉर्गन ने टारगेट एक हज़ार आठ सौ रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी एसबीआई लाइफ है। इसके लिए आईडीबीआई कैपिटल ने एक हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपया का दिया है। करेंट मार्केट प्राइस एक हज़ार चार सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। नेक्स्ट कंपनी पूनावाला फिनकॉर्प है। इसके interim dividend plus quarter three result की मीटिंग 18 जनवरी।